manavsamdaportal पर अगर किसी भी अध्यापक, शिक्षा मित्र या अनुदेशक का विवरण गलत दर्ज है तो तत्काल एक हफ्ते के अंदर इसे संशोधित करवाने के निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि भविष्य में किसी भी प्रकार का संशोधन संभव नहीं है। और साथ ही साथ प्रत्येक अध्यापक, शिक्षा मित्र और अनुदेशक को इस आशय का प्रमाण पत्र भी देना होगा कि manavsamdaportal पर उसका समस्त विवरण त्रुटि रहित है। जो आदेश हम आपको दिखाने जा रहे हैं ये है तो सहारनपुर के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय का, लेकिन पूरे प्रदेश के समस्त अध्यापकों को यह कार्य करवाना होगा। जब आप इस आदेश को देखेंगे तो सभी स्थिति परिस्थिति स्पष्ट हो जाएगी। जनपद सहारनपुर के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय के द्वारा जनपद के समस्त खंड शिक्षा अधिकारी महोदयगण को 7 जून 2022 को यह पत्र प्रेषित किया गया है। इस पत्र का विषय है manavsamdaportal पर समस्त अध्यापकों, शिक्षा मित्रों एवं अंशकालिक अनुदेशकों का सेवा विवरण त्रुटि रहित होने संबंधी प्रमाण पत्र उपलब्ध कराने के विषयक। यानी कि manavsamdaportal पर सभी अध्यापकों का, शिक्षा मित्रों का और अंशकालिक अनुदेशकों का जो सेवा विवरण है वो त्रुटि रहित है, ऐसा प्रमाण पत्र अध्यापकों से प्राप्त करवाना है। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि उपर्युक्त विषयक आप अवगत हैं कि परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत अध्यापकों, शिक्षा मित्रों एवं अंशकालिक अनुदेशकों का सेवा विवरण manavsamdaportal पर ऑनलाइन संरक्षित किया जा रहा है। जैसा कि आप सभी को पता है कि manavsamdaportal पर सभी प्रकार के अध्यापकों का जो सेवा विवरण होता है, जो सर्विस बुक होती है, वो संरक्षित की गई है। कतिपय अध्यापकों के द्वारा manavsamdaportal पर सेवा विवरण त्रुटिपूर्ण होने के फलस्वरूप संशोधन की मांग की जा रही है। manavsamdaportal पर कई ऐसे अध्यापक हैं कि जब वो अपना विवरण देखते हैं, जब वो अपना सर्विस बुक देखते हैं तो उसमें उनको त्रुटि दिखती है, तो जिसके फलस्वरूप उनकी मांग है कि manavsamdaportal पर जो हमारा सेवा विवरण है उसे संशोधित किया जाए। ध्यातव्य है कि वर्तमान में ई करेक्शन यूजर निदेशालय से निष्क्रिय करा दिए गए हैं। देखिए, वर्तमान की स्थिति ये है कि manavsamdaportal पर जितने भी कर्मचारी हैं, जो उनका सेवा विवरण है उसमें जो ई करेक्शन की सुविधा है उसे निष्क्रिय किया गया है, बंद किया गया है तथा सर्विस बुक में किसी भी प्रकार का संशोधन लखनऊ एनआईसी से ही संभव है। और अगर सर्विस बुक में कोई संशोधन करवाना है तो ये लखनऊ के एनआईसी से ही संभव है। आप अपने अधीनस्थ कार्यरत अध्यापकों, शिक्षा मित्रों एवं अंशकालिक अनुदेशकों को निर्देशित करना सुनिश्चित करें कि ऑनलाइन manavsamdaportal पर संरक्षित ऑनलाइन सर्विस बुक का स्वयं परीक्षण कर यह सुनिश्चित कर लें कि उसमें किसी भी प्रकार का संशोधन की आवश्यकता तो नहीं है। संशोधन की स्थिति में समस्त साक्ष्यों सहित संशोधन की सूचना अध्यापकों से प्राप्त करते हुए संकलित सूचना अधो हस्ताक्षरी को एक सप्ताह के अंदर संशोधन हेतु उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। देखिए, आगे जनपद सहारनपुर के समस्त खंड शिक्षा अधिकारीगण को निर्देश दिया गया है कि वो अपने अधीनस्थ जितने भी अध्यापक हैं, शिक्षा मित्र हैं, अंशकालिक अनुदेशक हैं, कि उनको निर्देशित करें कि वो मानव संपदा पोर्टल पर अपनी ऑनलाइन सर्विस बुक को देखें और अगर उसमें कोई गलती है तो साक्ष्यों सहित उसमें संशोधन का जो एप्लीकेशन है उसे जमा करते हुए संशोधन की जो सूचना है वो अपने खंड शिक्षा अधिकारी को जमा करें। खंड शिक्षा अधिकारी अपने ब्लॉक के समस्त शिक्षकों की इस सूचना को संकलित करते हुए अधो हस्ताक्षरी यानी कि वहाँ के जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय हैं उनके कार्यालय को एक सप्ताह के अंदर उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। इसके अतिरिक्त भविष्य में पृथक से कोई भी संशोधन संभव नहीं होगा और ये लास्ट टाइम है, इसके बाद किसी भी तरह का संशोधन अगर कोई कहता भी है तो उसकी बिल्कुल नहीं सुनी जाएगी और कोई संशोधन नहीं होगा। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि प्रत्येक अध्यापक, शिक्षा मित्र एवं अंशकालिक अनुदेशक से इस आशय का प्रमाण पत्र उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें कि उनके द्वारा ऑनलाइन सेवा पंजिका का परीक्षण कर लिया गया है तथा उसमें किसी भी प्रकार के संशोधन की आवश्यकता नहीं है। अभी बात यहीं पर ख़त्म नहीं हुई। जब सभी अध्यापक अपने संशोधन की सूचना अपने खंड शिक्षा अधिकारी महोदयगण को देंगे, उसके बाद सभी प्रकार के अध्यापक, शिक्षा मित्र और जो अंशकालिक अनुदेशक हैं वो इस आशय का भी प्रमाण पत्र अपने खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में जमा करेंगे कि उनका जो ऑनलाइन सेवा पंजिका है उसका परीक्षण उन्होंने कर लिया है और वो त्रुटि रहित है, उसमें किसी भी प्रकार के संशोधन की आवश्यकता नहीं है। तो ये आदेश तो हमने आपको सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट का बताया, लेकिन ये समस्या तो हर जगह है, हर जनपद में है। तो आज नहीं तो कल ये जो आदेश है वो सभी जनपदों में निर्गत होने वाला है। तो आप समय रहते अपनी अपनी जो e सर्विस बुक है उसका परीक्षण कर लें, उसमें अगर कोई गलती है तो उसे अभी से नोट करना शुरू कर दें, ताकि जब भी आपके जनपद में आपके जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय के माध्यम से आदेश निर्गत होगा तो आप लोग तत्काल अपना यह संशोधन करवा लें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आप तक साझा की गई है आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग संबंधी जो और भी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली समय से मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।